क्या आपने कभी खील से इस तरह से नाश्ता तैयार किया है? नहीं बनाया तो अब ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एकदम चटपटा सा और बहुत ही ज़बरदस्त ये हमारा स्नैक्स तैयार होगा, जो बच्चे बड़े सबको बेहद ही पसंद आने वाला है। दिवाली पर खील बच जाती हैं फ्रेंड्स, और फिर उनका क्या करें, तो आप इस तरह से ये हेल्दी सा नाश्ता तैयार कर सकते हो। बस कुछ आलू और खील से ही आप बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता बनाओगे, खाने में बेहद ही टेस्टी होगा। इंस्टेंट बनने वाला नाश्ता है, बहुत ही कम समय में आपका यह स्नैक्स तैयार हो जाएगा। तो यहाँ हमने ले ली है खील, तो ये मैंने लगभग वन एंड हाफ कप खील ली है। अब ये खील है, इनको आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है। वैसे तो इसमें कुछ नहीं होता, लेकिन क्या है ना, ये चावल से बनी होती हैं, तो इनमें थोड़े बहुत चावल का जो छिलका है ना वो लगा हुआ आ जाता है, तो आपको वो हटा देना है। अब हमें वो साइड में रख देना है और यहाँ हम ले लेंगे एक मिक्सिंग जार। अब हम यहाँ इसमें डालेंगे आलू। तो यहाँ मैंने कच्चा आलू लिया है और मैं यहाँ दो आलू ले रही हूँ। उसको मैंने छील लिया था और अब हमें इसमें मोटा मोटा कट करके डाल देना है, क्योंकि वैसे भी हमें इसको पीसना है, तो इसलिए आपको मोटा मोटा कट कर लेना है। तो मैं इसमें दोनों आलू हैं उनको डाल दूँगी। अब यहाँ मैंने ले लिए हैं तीन से चार हरी मिर्ची। मैं इसमें बिल्कुल भी लाल मिर्च यूज नहीं कर रही हूँ। अगर आप लाल मिर्च यूज करना चाहते हो तो आप हरी मिर्ची की क्वांटिटी कम कर दीजिएगा। अब यहाँ मैंने आठ से दस ले ली है लहसुन की कलियाँ। और अब यहाँ मैं डाल दूँगी इसमें एक टमाटर। देसी टमाटर हो ना फ्रेंड्स, तो देसी टमाटर लीजिएगा, क्योंकि खट्टा खट्टा बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो ये देखिए मैंने ये सारी चीज़ें कट कर ली हैं और अब हमें इनको पीस कर ले आना है। तो ये देखिए मैं इसको पीस कर ले आती हूँ। तो यहाँ हम इसको पीस कर ले आए हैं, देख सकते हो। और अब हमें क्या करना है, इसको वो खील ले लेनी है और इस खील में हम ये सारा बैटर डाल देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें सारा बैटर डाल दिया है। और अब हमें इसमें थोड़ा सा पानी और डाल लूँगी मैं इस जार में, क्योंकि जार में क्या है ना फ्रेंड्स अभी लगा हुआ है, तो इस वजह से ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस तीन चार टेबल स्पून इसमें पानी डालना है, तो वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब यहाँ हम इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। तो हाफ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया। और अब हम इसमें डालेंगे यह स्वाद अनुसार नमक।
तो मैंने यहाँ हाफ टी स्पून नमक डाल दिया है और अब हम इसमें डालेंगे यहाँ बेसन। तो मैं यहाँ इसमें टू टेबल स्पून बेसन डाल रही हूँ। बेसन फ्रेंड्स आपको ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो ये रेसिपी है ना, इसमें फिर आपको बेसन का ही स्वाद आएगा। तो इस वजह से आपको बेसन बस टू टेबल स्पून ही इसमें डालना है। और अब हम इसमें डाल देंगे यहाँ प्याज। मैंने यहाँ एक प्याज ली है जिसको मैंने लंबा लंबा कट कर लिया है और अब हमने इसमें ये डाल दी है। अगर आपको और भी कोई वेजिटेबल्स पसंद हो जैसे गाजर वगैरह तो वो भी इसमें ऐड कर सकते हो। अब यहाँ मैं ले रही हूँ मैगी मसाला, जो पाँच पाँच रुपए के पाउच आते हैं ना, वही ले रही हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको और भी ऑप्शन बताऊंगी जो आप इसमें डाल सकते हो। अगर आपके पास मैगी मसाला नहीं है तो इसकी जगह पर आप पास्ता मसाला भी डाल सकते हो या फिर पाव भाजी मसाला भी डाल सकते हो। और इनमें से कोई भी नहीं है तो आप इसमें हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून चाट मसाला डालकर भी बना सकते हो, या फिर आपको जो फ्लेवर पसंद हो तो वो आप इसमें ऐड कर सकते हो, मैगी का, पास्ता का या फिर पाव भाजी का। बच्चों को जो पसंद हो उस हिसाब से आप इस रेसिपी को तैयार कर सकते हो। अब हमें इसको अच्छे से मिला लेना है। मिलाना एकदम अच्छे से है, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। और इसमें अगर हरा धनिया भी डालना चाहते हो फ्रेंड्स तो आप इसमें हरा धनिया भी डाल सकते हो। मैंने नहीं डाला है, लेकिन अगर आप ऐड करना चाहते हो तो आप इसमें डाल सकते हो। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है। अब हमें इसको साइड में रख देना है। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी होगी इसकी। अब यहाँ हमने ले लिया है, यहाँ हमने ले लिया है तड़का पैन और इसको हमने गैस पर रख दिया है। अब हमें इसमें डाल देना है ऑयल। तो मैं यहाँ ये रेसिपी मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ, आप चाहो तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो या फिर घी में भी तैयार कर सकते हो। अब हमें इसको चारों ओर को अच्छे से घुमा लेना है, जिससे कि इसमें एक लेयर सी आ जाए ऑयल की और जब हम बैटर डालें तो वो चिपके नहीं। तो ये देखिए ये जब गर्म हो जाए तब आपको क्या करना है, इसमें डालने हैं तिल। तो मैं यहाँ वाइट तिल ले रही हूँ, ये मैंने इसमें डाल दिए हैं। और अब हमें वो बैटर है ना वो डाल देना है इसमें। तो इस तरह से लेना है आपको, क्योंकि बैटर थोड़ा सा थिक ही है तो आराम से आप इजीली डाल सकते हो। ये देखिए, और इस तरह से हमें इसको स्प्रेड कर देना है और फ्लेम है वो हमें इसकी स्लो कर देनी है। स्लो फ्लेम पर पकाओगे तो अंदर तक पक जाएगा, बाहर से क्रिस्पी अंदर से एकदम सॉफ्ट बनेगा।
अब हमें कोई भी ढक्कन प्लेट ले लेनी है जो इसके ऊपर आ जाए और उससे हमें इसको ढक देना है। को हमें ढककर लगभग दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तो देखिए लगभग दो मिनट हो चुके हैं, अब मैं इसको देख लेती हूँ। तो ये देखिए नीचे से पक चुका है, पता कैसे चलेगा, ये ऊपर से ड्राई हो जाएगा तो समझो कि ये नीचे से पक चुका है। अब नाइफ या कोई चम्मच की सहायता से इसके किनारे थोड़े से हटा लीजिएगा और ये देखिए इजीली हट गया ना फ्रेंड्स। अब हमें इसको दूसरी तरफ से भी ऐसे ही सेक लेना है। उसी तरह से हमें इसके ऊपर ढक्कन रख देना है और इसको फिर से दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो देख सकते हो ये हमारा रेसिपी है, ये बन चुकी है। अब हमें इसको निकाल लेंगे। इसी तरह से फिर से हम बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें तिल डाल दिए और फिर से हमें इसी तरह से इसमें ये बैटर डाल देना है। जितना आप मोटा बनाना चाहते हो उस हिसाब से आपको इसमें बैटर डालना है, या फिर पतला मोटा जैसा आप बनाना चाहते हो। इसी तरह से नाइफ़ की सहायता से फिर से हमें इसको पलट लेना है। इजीली पलट जाता है फ्रेंड्स और बहुत ही जल्दी बनने वाला नाश्ता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। बाहर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम सॉफ्ट और बहुत ही चटपटा, बहुत ही टेस्टी हमारा ये नाश्ता है। बच्चे बड़े सबको बेहद पसंद आने वाला है। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपके पास ये तड़का पेन नहीं है तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप इस रेसिपी को नॉर्मल तवे पर भी तैयार कर सकते हो। तवे पर आपको क्या करना है, पहले आपको तवे पर ऑयल, घी जो भी आप लगा रहे हो वो लगाना है। उसके बाद आपको इसके ऊपर तिल डाल देने हैं। अगर पसंद करते हो तो डालिएगा, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। और फिर आपको थोड़ा-थोड़ा बैटर डालना है, जैसे हम टिक्की बनाते हैं ना उस हिसाब से। और फिर आप उस पर पलटते पलटते हुए दोनों तरफ से सेक कर तैयार कर सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, आप चाहो तो इस तड़का पैन में भी बना सकते हो या फिर जो नॉर्मल तवा है ना उस पर भी तैयार कर सकते हो। तो है ना बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप भी बनाइएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और फ्रेंड्स अगर हमारा वीडियो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो लाइक में बिल्कुल भी कंजूसी ना कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा।